नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Dravyaguna Ayurveda में। तो दोस्तों आज का हमारा प्लांट है घृत कुमारी या एलोवेरा या कुमारी या ग्वारपाठा, बहुत सारे नामों से इसको जाना जाता है, बट नॉर्मली एलोवेरा के नाम से सब जानते हैं। तो ऐसा इसका प्लांट होता है, आप देख सकते हैं छोटा सा प्लांट होता है, कहीं भी आप गमले में इजीली लगा सकते हैं। एक ओर्नामेंटल प्लांट के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि दिखने में भी अच्छा लगता है। और मैंने एक ही प्लांट से ये सारे प्लांट ग्रो किए हैं। तो आप देख सकते हैं ये एक और प्लांट है और इसमें नई नई लीफलेट निकल रही हैं, पत्तियां निकल रही हैं। और ये एक तीसरा प्लांट है। ये सारे प्लांट मैंने उस एक प्लांट से ही ग्रो किए हैं। और इसके साइड में आप देख सकते हैं एक छोटा सा बेबी प्लांट और निकल रहा है, उसको थोड़े दिन बाद अलग करके लगा देंगे तो वो भी इनकी तरह बड़ा और अच्छा ग्रो करेगा। तो ये देखिए आप, छोटा सा प्लांट निकल रहा है एक। ये थोड़ा सा बड़ा होगा तब हम इसे साइड में लगा देंगे। तो आप इजीली इसे ग्रो कर सकते हैं, घर में कहीं भी लगा सकते हैं। और एक एलोवेरा का प्लांट तो आपको लगा ही लेना चाहिए क्योंकि इसके यूजेस बहुत सारे होते हैं और बहुत ही अच्छे बेनिफिट्स इसके होते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसके आयुर्वेदिक गुणों के बारे में। तो अगर हम बात करें इसके रसगुण वीर्य विपाक की, तो रस होता है इसका कटु, मतलब थोड़ा तीखा और कड़वा इसका स्वाद आता है। तासीर इसकी ठंडी होती है और विपाक इसका तिक्त होता है। गुण इसके गुरु स्निग्ध पिच्छिल, यानी पचने में थोड़ा टाइम लगेगा इसको, गुरु होता है और पिच्छिल थोड़ा चिपचिपा होता है, और ये इसके गुण हैं। और ये कफ पित्त हर, मतलब कफ और पित्त से होने वाले रोगों में बहुत ही अच्छा काम करता है, उनको नष्ट करने में ये मदद करता है। तो मैंने इसकी एक पत्ती कट कर ली है, ये चाकू से ईजीली कट हो जाता है। और आप देख सकते हैं इसमें एक ब्राउन सा थोड़ा सा पानी सा गिर रहा है। अब हम इससे बनाएंगे एलोवेरा स्वरस या Aloe Vera juice, ghrit kumari swaras, आप कुछ भी इसे बोल सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम इसकी साइड्स को कट कर लेंगे और उसके बाद हम इससे स्वरस बनाएंगे। बट उससे पहले मैं आपको इसके कुछ और यूजेस बता देती हूँ। जैसे अगर बाहर हम बॉडी के बाहर इसका क्या यूज़ कर सकते हैं, तो उसके लिए अगर आपको कहीं पे पेन है, उसके साथ साथ स्वेलिंग भी है, मतलब सूजन और दर्द, शोथ और वेदना दोनों साथ में है, तो उसके लिए आप इसका जो पल्प है उसका लेप कर सकते हैं, या फिर इसकी जो एक पार्ट है मज्जा जो है उसके ऊपर थोड़ा सा हल्दी छिड़क कर, चूर्ण, हल्दी का चूर्ण डालकर उसे थोड़ा गर्म करके वो बांध सकते हैं। उससे जो सूजन है, स्वेलिंग है या फिर जो दर्द हो रहा है वो कम हो जाएगा। और इसे आप प्लीहावर्दी में भी बांध सकते हैं, उसमें भी काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलता है। इसके अलावा इसका स्वरस अगर आपकी आँखों में सूजन या नेत्राभिषेद आपको है तो उसमें भी डाला जाता है। बट आँखों के मामले में मैं आपको यही कहूँगी आप डॉक्टर से सजेशन लेके करें, बट बाकी आप यूज़ कर सकते हैं घर पे इजीली।
अगर इसको पीने से जो बेनिफिट होते हैं उनकी बात करें तो अगर आपके पेट में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है, आपको खाना देरी से पच रहा है, या फिर आपको गुल्म है, प्लीहा, यकृत की वृद्धि यानी लीवर बड़ी हो रखी है आपकी, या फिर स्प्लीन बड़ी हो रखी है, उन सब में ये काफ़ी अच्छा इफेक्ट करता है। या आपको कब्ज है या कोई कृमि रोग है, उन सब में इसका स्वरस प्रयोग किया जाता है। तो आप इसका स्वरस इजीली बना सकते हैं। ऐसे एक पार्ट ले लें इसका और एक लचीला चाकू लें, उससे इसका रस निकाल लें। इसके अलावा रक्त विकार यानी अगर आपके ब्लड में कोई प्रॉब्लम है, ब्लड प्योरीफाई भी ये करता है और उससे रिलेटेड जो बीमारियां होती हैं उनमें भी काफ़ी कारगर है ये। इसके अलावा अगर आपको यूरिन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है तो उसमें भी काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिलता है। ये शीत वीर्य वाला यानी ठंडी तासीर वाला है, तो आप इसे इजीली यूज़ कर सकते हैं। और अगर बात करें हम स्किन की, तो स्किन पे इससे काफ़ी अच्छा ग्लो आता है। जैसे मैंने एक पार्ट अलग रख लिया है, उससे मैं स्क्रब करूँगी अपने फेस पे और बाकी के बचे हुए पार्ट से मैं आपको स्वरस बना के दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से हमें इसका पूरा रस अलग कर लेना है और स्किन पे आप सीधा इसका लेप कर सकते हैं अपने फेस पे, और आप चाहें तो इसे पीने से भी आपकी स्किन पर काफ़ी अच्छा इफेक्ट आता है। तो इस तरीके से ये थोड़ा सा पिच्छिल होता है, चिपचिपा आपको दिख रहा है, साथ आ रहा है जैसे ये चाकू के, तो इस तरीके का होता है। तो इस तरीके से हमें इसके पूरे के ये रस निकाल लेना है। बट ये अभी पीने लायक कंसिस्टेंसी बिल्कुल भी नहीं है, आप देख सकते हैं बहुत ही थिक सा हमें लग रहा है ये। ये पीने लायक तो नहीं है, बट आप चाहें तो इसे अपने बालों में अच्छे से मसाज कर सकते हैं, अपने स्कैल्प पे। उससे बालों में काफ़ी अच्छा आपको इफेक्ट दिखेगा, शाइनिंग आएगी और रूसी, डैंड्रफ, इन सब से आपको छुटकारा मिलेगा। तो इसका हम स्वरस बनाएंगे और ये पार्ट जो मैंने रखा था उसे हम फेस पर स्क्रब के लिए काम में लेंगे। तो इस पर मैं थोड़ी सी चीनी डाल लेती हूँ स्क्रबिंग के लिए। काफ़ी अच्छा स्क्रब है ये और काफ़ी कूल कूल फील होता है इसको लगाने से, तो आप इसे ट्राई करें। और बहुत सारों ने तो ट्राई किया भी होगा, तो आपको पता है इसके बेनिफिट्स कितने अच्छे होते हैं। तो इस तरीके से थोड़ी चीनी डाल के और इसी पार्ट पे अगर आप हल्दी डाल के गर्म करके और अपनी स्वेलिंग और जो दर्द हो रही है उस स्थान पर बांधेंगे तो उसमें भी काफ़ी अच्छा आपको बेनिफिट मिलेगा। तो अब मैं इससे तो स्क्रब कर ही लूँगी। उसके अलावा इसका स्वरस बनाएंगे हम। तो ये अभी आप देख सकते हैं बिल्कुल भी पीने लायक कंसिस्टेंसी में नहीं है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसको डालना है मिक्सी के जार में और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करना है। और एक बात और, अगर जनरल वीकनेस किसी को है कि कमजोरी आ रही है तो उसमें आप इसके पत्र मज्जा का लड्डू बनाकर खा सकते हैं। उसके लड्डू बनाइए और एक महीने तक खा लें। और लड्डू की रेसिपी भी मैं जल्दी ही अपलोड करने की कोशिश करूँगी, बट अभी के लिए मैं स्वरस बनाना बता दूँगी आपको।
तो अब इसमें लगभग 2 चम्मच, ज़्यादा नहीं, लगभग 2 चम्मच हमें पानी ऐड करना है। अगर आप बिना पानी के इसे पीते हैं तो आपको 10 से 20 ml इसकी मात्रा लेनी चाहिए। बट अगर आप पानी डालकर स्वरस बनाकर वो पी रहे हैं तो आप 30 से 40 ml तक इसकी मात्रा पी सकते हैं। और इसे आप 3 महीने तक लगातार पी सकते हैं। उसके बाद में बीच में थोड़ा ब्रेक देके फिर से स्टार्ट कर सकते हैं। तो मिक्सर में इसे लगभग 30 से 40 सेकंड चलाने के बाद आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। बिल्कुल पीने लायक कंसिस्टेंसी है ये, ईजीली पी सकते हैं हम इसे। तो ये Kumari swaras बनकर तैयार है, या Aloe Vera juice आप इसको बोल सकते हैं। और ये मार्केट में भी मिलता है बना बनाया स्वरस, आप वहाँ से भी परचेज कर सकते हैं। बट अगर आप फ्रेश जूस बनाकर पियेंगे तो वो बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट देगा आपको और आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और वीडियो अपलोड करते ही आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए प्लांट के साथ, कुछ नई चीज़ों के साथ। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.